यादो समाज ने रईवार को अही रेजिमेंट के गठन की मांग को लेकर MVM मैदान में शक्ति बजसन किया है गौलियर से सुनी लियादो आश्ठा के नेतोत में निकले जन जागरती यातरा सनीवार को भोपाल पहुची है रविवार को लाल घाटी चोरहे से विशाल रेली के साथ यातरा विभिन मार्गों से होते हुए MVM मैदान पहुची कारिक्रम में पुर्व कैंद्रिय मंत्री अरुन यादो ने कहा कि हमें भैस का दुद निकालना आता है हमको तो लाठी चलाना भी आता है समाज के लोगों ने एक सुत्रिय मांग को लेकर राज्यपाल को राष्टपती के नाम ग्यापन सोपा समाज के लोगों ने कहा कि अगर अहीर रैजिमेंट का गठन नहीं हुआ तो दिल्ली में प्रदर्शन होगा कारीकर में परम विर्चक्र विजेता पुर्व ब्रिगेएर योगेंद्र यादो ब्रिगेडियर प्रदीप यदू पुर्व केंद्री मंत्री अरुन यादो पुर्व सांसद लक्ष्मिन नारायन यादो पुर्व मंत्री ललीता यादो विधै क्रेशना गोर पुर्व मंत और जब जब कोई शंगाश होता है तो लाठी टेंटा लेकर भी हम लोग निकल लेके लिए तयार आता है अगर भैस का दूद निकालना आता है हमको लाठी चलाना भी आता है लेकिन जब हमारे लोगों की हकी बात होगी उसके लिए जो भी करना होगा जरूर करेंगे जरूर करेंगे सेना में ही रेजिमेंट के गटन की मांग को लेकर वपाल में रईवार को एवी एम में विदा में सक्ति पर्दसन किया गए रेली का देश की सुरक्षा और अखनता मनाय रखने में यादो समाज का बहुत बड़ा युगदान रहा है विटनेस काल में देश की रक्षा के लिए चाहे पहले या दूसरे विश्य युद्ध हो या चीन के साथ रेजिंगला का युद्ध या फिर पाकिस्तान के साथ कारगिल युद्ध रहा हो हर मोचे पर यादो समाज के वीरों ने साहदत दी है इसी मांग को लेकर सुनी लियादो आश्टा के नेतरोतों में मत्य परदेश के सभी जिलों से रेली के रूप में भखवाल पहुचकर राचेपाल महदे को राष्टपती महदे के नाम या पंग दिया गया और सेना में अहीर एजिमेंट की मांग को पुरा करने की मांग की गई खरवों जिले से भी युवा इस रेली में सामीर हुए मैं नरेन कुमार यादो अध्यक्ष युवा यादो अहीर समा संगठन जिला करगोन हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दपाना बिल्कुल बिना पुले